देखेंगे कि आज के एक्सपायरी के ट्रेड में हम लोगों ने ये जो जैकपॉट मोमेंटम कैच किया हुआ था, जो दो सौ बीस रुपये का पुट है वो दो सौ रुपये पर चला गया था, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है और कल के दिन बैंक निफ्टी और निफ्टी में किस तरीके का मोमेंटम आ सकता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आज के जैकपॉट ट्रेड को किस तरीके से कैच किया हुआ था। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट में मोमेंटम चालू होने से पहले मैंने Twitter पर आपको अपडेट करके दिया हुआ था कि 17,700 के नीचे मार्केट में एक डाउन साइड का मोमेंटम दोबारा देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे मैंने निफ्टी स्पॉट के बारे में बताया हुआ था और यहाँ पर मैंने आपको निफ्टी स्पॉट का सिग्नल दिया हुआ था कि आपको कौन से रेट के ऊपर बाय करना है। ये जैकपॉट ट्रेड जो था वो बीस रुपये के ऊपर बाय करना था, जिसका स्टॉप लॉस जीरो रुपीज़ था। तो ये कैसे मैंने प्रिडिक्ट किया हुआ था, इसको समझने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले हम लोगों को डेली चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। डेली चार्ट में मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कट बताया हुआ है कि किस तरीके का मोमेंटम मुझे एक्सपेक्टेड है। मैंने आपको क्लियर कट बताया हुआ था जब मार्केट ने ये लो बनाया था कि ऊपर की साइड में मेरे लिए ये अठारह हज़ार का लेवल रेजिस्टेंस का लेवल है, नीचे की साइड में सत्रह हज़ार चार सौ का लेवल सपोर्ट है, in between market range bound रहने की प्रोबेबिलिटी है। तो जब मार्केट ऊपर के साइड का मोमेंटम दिखा रहा था तो मैं क्लोजली ऑब्जर्व कर रहा था कि ऑप्शन चेन में किस तरीके का डेटा बन रहा है। यहाँ पे ऑप्शन चेन में जब मार्केट ऊपर जा रहा था तो ऊपर की साइड में कॉल के साइड में ओपन इंटरेस्ट का डेटा जो है वो बढ़ रहा था और पुट की साइड में जो है वो ओपन इंटरेस्ट के डेटा में लोग एग्जिट हो रहे थे। मतलब जो राइटर थे उनको मौका मिल रहा था तो वो लोग मार्केट से निकलने की कोशिश कर रहे थे। तो एक बात मेरे लिए क्लियर हो चुकी थी क्योंकि प्राइस एक्शन के हिसाब से मार्केट रेंज बाउंड रहने वाला है, मार्केट में ये मोमेंटम वन साइड का नहीं आएगा, ये मेरे लिए कन्फर्म था। फिर ओपन इंटरेस्ट के डेटा में मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा था कि मार्केट में इसके लिए इस हाई को ब्रेक करने के बाद भी अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट कॉल की साइड में बिल्टअप हो रहा है। तो इमीडिएटली मैंने क्या किया, सत्रह हज़ार सात सौ का जो ओपन इंटरेस्ट था पुट की साइड में उसको क्रॉस चेक करके देखा तो वहाँ से लोग निकलने की कोशिश कर रहे थे। तो मैंने इमीडिएटली यहाँ पे पुट बाय करने का सिग्नल दे दिया और मार्केट यहाँ से इमीडिएट डाउन आ गया। अभी कल के दिन हम लोगों को किस तरीके से ट्रेड करना है, जो लोगों ने मेरा ऑप्शन चेन का फ्री का कोर्स किया रहेगा, ये जो पॉइंट मैंने ऑप्शन चेन के बताए हुए हैं वो उनको समझ में आए रहेंगे। जो लोगों को फ्री का कोर्स ज्वाइन करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं। Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे, आप वहां पे जाके क्रॉस चेक करके देख सकते हो। अभी कल के दिन कैसे ट्रेड कर सकते हैं इसको समझ लेना है। अभी मार्केट में ये जो बड़ा फॉल आ गया है, इस बड़े फॉल के बाद जब भी फर्स्ट बाउंस बैक आता है तो फर्स्ट बाउंस बैक पर हम लोग कभी भी बाय के बारे में नहीं सोचते। मार्केट जब ऊपर जाएगा तो ऊपर में हम लोग यहाँ पर सेल का अपॉर्चुनिटी देखने की कोशिश करेंगे, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट एक क्रूशियल लेवल के ऊपर मतलब सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर आकर रुका हुआ है और प्राइस एक्शन के हिसाब से भी यह हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रहा है। तो अभी दो बार मार्केट ने ये सत्रह हज़ार पाँच सौ के लेवल को टच किया हुआ है। अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है तो भी मैं इमीडिएट सेल करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा।
इसके पीछे का लॉजिक ये है कि मार्केट अगर इमीडिएटली नीचे भी आता है तो 17,450 के ऊपर मार्केट को दोबारा एक सपोर्ट हिट होने वाला है। तो इस केस में इस छोटे रिस्क रिवॉर्ड रेशो के लिए मैं कल ट्रेड करना प्रेफर नहीं करूंगा, क्योंकि कल फ्राइडे है। फ्राइडे के दिन क्या हो जाता है कि यहाँ पे प्राइस में एक बड़ा मोमेंटम भी हो जाता है तो भी ऑप्शन के जो प्रीमियम है वो ऑप्शन के प्रीमियम उस स्पीड से नहीं बढ़ते। तो कल के दिन मेरे लिए एक ऐसा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी चाहिए जहाँ पे मुझे ऑप्शन में भी अच्छा खासा गेन मिल सके। तो उसके लिए मैं थोड़ा वेट एंड वॉच मोड के रहना प्रेफर करूंगा। अगर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट होता है और कंसोलिडेट होने के बाद फिर मार्केट अगर 17,500 के लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में मैं 17,500 का जो पुट है वो 17,500 के पुट को यहाँ पर बाय करना प्रेफर करूँगा। मेरा फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो 17,450 का रहेगा। अगर ज़्यादा टाइम के लिए मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा तो उस केस में क्या हो जाएगा, पुट की साइड में और कॉल की साइड में ओपन इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से प्रोबेबिलिटी ये बढ़ जाएगी कि नीचे की साइड के लेवल को भी मार्केट ब्रेक करेगा। अगर कल के दिन इमीडिएटली मार्केट गैप डाउन खुल जाता है तो गैप डाउन खुलने के बाद अगर 17,450 के लेवल के करीब हो जाता है तो यहाँ से मार्केट एक छोटा सा बाउंस बैक दे सकता है। अगर मार्केट इसी लेवल के भी नीचे खुल जाता है तो इमीडिएटली कोई भी ट्रेड मत कीजिए, पहले प्राइस एक्शन को बनने दीजिए, फिर उसको ओपन इंटरेस्ट के डेटा के साथ क्लब कीजिए। मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा। ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। यहाँ पे 2 लाख से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, जहाँ पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल्स भी आपको दे देता हूँ। अभी देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी में किस तरीके का मोमेंटम हो रहा है। अभी जब मैंने आपको यहाँ पे Twitter के ऊपर अपडेट कर दिया था, जब मार्केट यहाँ पे चल रहा था 17,700 के करीब, तो इसके पीछे का रीज़न क्या है कि मैंने इसी टाइम पे ऊपर आपको क्यों अपडेट किया। जनरली आप लोग क्या करते हो, सिर्फ और सिर्फ प्राइस एक्शन के ऊपर फोकस करते हो। मतलब यहाँ पर जैसे मैंने कल के वीडियो में आपको बताया कि आपके लिए एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दो एक्सिस रहते हैं। आप लोग सिर्फ प्राइस के ऊपर फोकस करते हो जो वाई एक्सिस के ऊपर आता है, और ये दूसरे एक्सिस के ऊपर आप फोकस मत कीजिए, मत कम फोकस नहीं कर रहे हो। जब तक आप इस एक्सिस के ऊपर फोकस नहीं करोगे आपको पता नहीं चल सकता कि एक बड़ा मोमेंटम कब आने वाला है। तो अगर ये कंसेप्ट आपको सीखना है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आने चाहिए। कमेंट सेक्शन में मुझे आपको क्या सीखना है ये बता दीजिए, तो ही मैं इसका एक डिटेल वीडियो आपको बना सकता हूँ। जब तक मुझे पता नहीं चलेगा कि आपको कौन से कंसेप्ट में दिक्कत है तब तक मैं वो कंसेप्ट एक्सप्लेन नहीं कर सकता। तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए कि आपको कौन सा पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है। अभी देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी में क्या होने की प्रोबेबिलिटी है। बैंक निफ्टी में अगर आप डेली चार्ट के ऊपर जाते हो तो डेली चार्ट में आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है, ये जो जोन हम लोगों ने मार्क किया हुआ था मार्केट इसी जोन में अपसाइड का और डाउन साइड का मोमेंटम दिखा रहा है। बस इसी जोन को जब तक मार्केट ब्रेक नहीं करेगा तब तक ऐसा वॉलेटिलिटी मार्केट में रहने वाला है।
मार्केट अभी एकदम क्रूशियल सपोर्ट लेवल के ऊपर आकर रुका हुआ है। कल के दिन मार्केट अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन हो जाता है तो एक बाउंस बैक का ट्रेड हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल सकता है, लेकिन इस बाउंस बैक ट्रेड के लिए मैं इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा। मेरे लिए इंटरेस्टेड लेवल कब आ जाएगा मार्केट में, जब मार्केट यहाँ पे गैप डाउन के साथ ओपन हो जाएगा और गैप डाउन के साथ ओपन होने के बाद मार्केट दोबारा उनतालीस हज़ार के लेवल के करीब आ जाएगा। अगर मार्केट यहाँ पे उनतालीस हज़ार के लेवल के करीब हमें आके इस तरीके का कुछ प्राइस एक्शन का पैटर्न बनाता है तो उस केस में मैं उनतालीस हज़ार का जो कॉल है वो उनतालीस हज़ार के कॉल को यहाँ सॉरी उनतालीस हज़ार का जो पुट है वो उनतालीस हज़ार के पुट को यहाँ पर मैं बाय करना प्रेफर करूँगा। क्यों यहाँ पर मैं बाय करना प्रेफर करूँगा? क्योंकि प्राइस एक्शन का एक लॉजिक हमें ये सिखाता है कि जब भी मार्केट में एक तेज़ गिरावट होती है उसमें फर्स्ट बाउंस बैक के ऊपर हम लोगों को कभी भी बाय नहीं करना है। जब मार्केट में फर्स्ट बाउंस बैक आ जाएगा तो मार्केट को ऊपर जाने दीजिए और ऊपर के इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के करीब आप यहाँ पे सेल का पोजीशन ले लीजिए, जिसमें आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम मिल सकता है। और जो ये ABCD पैटर्न है, ये ABCD पैटर्न के हिसाब से भी हम लोगों को एक बढ़िया टारगेट मिल जाएगा। जो लोगों को ABCD पैटर्न समझ में नहीं आता कि इसको किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है, वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो वीकेंड के ऊपर हम लोग एक इसके ऊपर इंफॉर्मेटिव वीडियो बना सकते हैं। अगर कल के दिन मार्केट जो है ये ऊपर का लेवल और ये नीचे के लेवल के बीच में यहीं पे कहीं ओपन हो जाता है तो इस केस में मार्केट जो है वो एक रेंज बाउंड वोलाटाइल मोमेंटम दिखा सकता है। तो इस केस में मैं इमीडिएट ट्रेड करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा। मेरे लिए सबसे बढ़िया ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी वही होता है जिसमें प्रोबेबिलिटी मतलब सक्सेस रेट ज़्यादा रहता है और रिस्क रिवॉर्ड रेशो भी ज़्यादा रहने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। अगर इन बिटवीन मार्केट ओपन हो गया तो मार्केट दोनों साइड के मोमेंटम दिखाएगा और कल के दिन फ्राइडे है, ओपन इंटरेस्ट का डेटा भी कम रहेगा, नया वीकली कॉन्ट्रैक्ट चालू हो रहा है तो उसमें ओपन इंटरेस्ट कम रहेगा, इसलिए मैं इस मोमेंटम में कुछ ट्रेड करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा। तो यहाँ पे मैं wait and watch mode prefer करूँगा। अगर डायरेक्टली बहुत बड़ा गैप डाउन भी हो जाता है तो सेम सिनेरियो रहेगा। गैप डाउन के बाद मार्केट को कंसोलिडेट होना चाहिए और कंसोलिडेट होने के बाद आफ्टरनून सेशन में एक ब्रेकआउट देना चाहिए, तो ही फ्राइडे के दिन एक बड़ा मोमेंटम मिल सकता है। ये एजुकेशनल वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.